Hello friends, Sarkari Rozgar YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत। फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारे एनुअली ऑल नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करते रहना। तो केंद्र सरकार की तरफ से बड़ी घोषणा हुई है प्यारे साथियों, तो लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र 21 होगी और आधार से जुड़ेगा वोटर कार्ड। जी हाँ, तो लड़कियों की जो शादी की न्यूनतम उम्र 21 वर्ष रखी गई है और आधार से जुड़ेगा वोटर कार्ड। पूरी जानकारी आपको मैं बता देता हूँ क्या कुछ इसमें बताया गया है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को दो बड़े सुधारों से जुड़े विधेयक को मंजूरी दे दी है। पहला बड़ा सुधार लड़कियों के विवाह की उम्र में जुड़ा है। तो कैबिनेट कैबिनेट ने लड़कों और लड़कियों के लिए विवाह की न्यूनतम उम्र एक समान यानी 21 वर्ष करने के विधेयक को मंजूरी दे दी है। तो इसमें 21 साल लड़का और 21 साल लड़की की शादी की जो उम्र है रखी गई है, बराबर उम्र रखी गई है। ठीक है, तो 21 वर्ष करने के विधेयक को मंजूरी दे दी गई है। यह कानून लागू हुआ तो सभी धर्मों और वर्गों में लड़कियों की विवाह की न्यूनतम उम्र बदल जाएगी। तो वही चुनाव सुधारों से जुड़े विधेयक को भी मंजूरी दे दी गई है। इस विधेयक के संसद के संसद से पास होने पर वोटर आईडी को आधार कार्ड से जोड़ने के साथ ही नए वोटरों की रजिस्ट्रेशन से ज़्यादा मौके मिलेंगे। माना जा रहा है कि ये दोनों विधेयक संसद के मौजूदा सत्र में ही पेश किए जाएंगे। यह दोनों ही सुधार अपने आप में क्रांतिकारी माने जा रहे हैं। लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम उम्र एक समान करने की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2020 में लाल किले में लाल किले से अपने संबोधन के दौरान की थी। तो वहीं चुनाव सुधारों का मुद्दा चुनाव आयोग काफ़ी समय से उठाता आ रहा है। ठीक है, तो इसमें और भी कुछ बताया प्यारे साथियों, वो आपको मैं बता देता हूँ। तो विवाह की उम्र में बदलाव के लिए टास्क फोर्स ने की थी चार कानूनों में संशोधन के साथ सभी धर्मों पर समान रूप से लागू करने की सिफारिश की गई थी। ठीक है, तो इसमें क्या कुछ बताया वो आपको मैं बता, बता देता हूँ। तो लड़के के विवाह की न्यूनतम उम्र पर विचार के लिए जया जेटली की अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स का गठन किया गया था, जिसने अपनी रिपोर्ट पिछले साल दिसंबर में नीति आयोग को सुपुर्द की थी। तो टास्क फोर्स ने युवतियों की विवाह की उम्र बढ़ाकर इक्कीस वर्ष करने का पूरा टोल रोल आउट प्लान सौंपा था और इसे समान रूप से पूरे समान रूप से पूरे देश में सभी वर्गों पर लागू करने की मजबूत सिफारिश की है। तो मोदी सरकार के कार्यकाल में विवाह के संबंध का दूसरा बड़ा सुधार है जो समान रूप से सभी धर्मों के लिए लागू होगा। इससे पहले N I R N R I marriage को तीस दिन के भीतर पंजीकृत कराने का बड़ा कदम उठाया गया था। और भी इसमें कुछ बताया है, दिसंबर 2020 में 10 सदस्यों की टास्क फोर्स ने दी थी रिपोर्ट। ठीक है, और यहाँ भी कुछ बताया, इससे पहले उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था विवाह कानून में संशोधन। तो उन्नीस सौ अठहत्तर में इसमें क्या बताया, टास्क फोर्स ने शादी की उम्र समान 21 साल रखने के लेकर चार कानूनों में संशोधन की सिफारिश की है। युवतियों की न्यूनतम उम्र में आखिरी परिवर्तन उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था और इसके लिए सा, सा, शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में परिवर्तन कर उम्र पंद्रह से अठारह की गई थी।
और इसमें नीचे कुछ बताया है, अठारह से इक्कीस वर्ष के बीच विवाह करने की लड़की, विवाह करने वाली लड़कियाँ सोलह करोड़ रुपये। अठारह साल से इक्कीस साल के बीच में जो विवाह करने वाली लड़कियाँ हैं, सोलह करोड़ लड़कियाँ हैं। तो यूनिसेफ के अनुसार भारत में हर साल पंद्रह लाख लड़कियों की शादी अठारह साल से कम उम्र में हो जाती है। जनगणना महापंजीयक के मुताबिक देश में अठारह से इक्कीस साल के बीच विवाह करने वाली युवतियों की संख्या करीब सोलह करोड़ है। ठीक है, तो इसमें ये बताया है। तो आधार कार्ड को वोटर कार्ड से जोड़ने का कार्य चलेगा प्यारे साथियों, इसमें वगैरह इसमें कुछ बताया है तो आप ध्यान से देख लेना। तो ये बड़ी अपडेट आई थी प्यारे साथियों केंद्र सरकार की तरफ से। अब लड़कियों की शादी है जो इक्कीस साल की उम्र में होगी, ठीक है, लड़कों की और लड़कियों की इक्कीस साल की उम्र में शादी होगी। ठीक है, तो पूरी जानकारी आपको मैंने बता दी है, तो आपने वीडियो को ज़्यादा शेयर करते रहना है ताकि हर एक हरियाणा वासियों को ये जानकारी मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।